जब से UGC ने नई गाइडलाइंस जारी करी हैं तब से इन पर बवाल खड़ा हुआ है। आपको पता भी है कि छः से ज़्यादा ऐसे राज्य हैं जो कि इसके खुलकर विरोध में आए हैं और उन्होंने UGC को और जो पीएम मोदी जी हैं उनको जो है लेटर लिखा था कि इन परीक्षाओं को रद्द कर दिया जाए और फाइनल ईयर के छात्रों को भी जो उनकी डिग्री दे दी जाए उनके प्रीवियस ईयर के या प्रीवियस सेमेस्टर के एग्जाम्स के एवरेज के मार्क्स के आधार पर। लेकिन UGC ने साफ कह दिया है कि ऐसा कुछ नहीं होने वाला है, एग्जाम तो लिए ही जाएंगे। अब उन्होंने जो गाइडलाइन जारी करी थी उसके बारे में वो बार बार न्यूज़पेपर्स में जो छपवा रहे हैं कि एग्जाम से लेने ज़रूरी हैं, क्यों लेने ज़रूरी हैं, क्या उनके बारे में तर्क हैं UGC के, वो भी यहाँ पर मैं आपको दिखाने वाला हूँ। तो इसके बारे में आप कहाँ तक सहमत हैं, जो तर्क UGC दे रहा है वो आप कमेंट बॉक्स में बता देना। और ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना ताकि ज़्यादा से ज़्यादा जो छात्र हैं वो इसके बारे में जान सके। ज़्यादा इसका विरोध करेंगे तो हो सकता है कि बाद में जो गाइडलाइंस है UGC को वापस भी लेनी पड़ जाएँ। तो आप ऑनलाइन मीडिया जो है, ऑनलाइन साधन जो है, उनका जितना हो उसके यूज़ करके इसका विरोध करने की कोशिश करें ताकि सरकार तक ये बात ज़्यादा से ज़्यादा पहुंचे। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, पूरी अपडेट मैं आपको यहाँ पर दिखाने वाला हूँ। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राहुल पांचाल। अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel Drrago Study को सब्सक्राइब नहीं किया है तो एजुकेशन और गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड अपडेट सबसे पहले पाने के लिए अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दें। फेसबुक पर वीडियो देख रहे हैं तो हमारे Facebook page Drrago study को भी लाइक करके फॉलो कर लें और नोटिफिकेशन ऑन कर दें। तो आज का जो न्यूज़पेपर आया है दैनिक जागरण का दिल्ली एडिशन, उसमें देखेंगे तो खबर यहाँ पर आपको मिलेगी, छात्र हित व शैक्षणिक गुणवत्ता को परीक्षाएं जरूरी। UGC का यह बयान है। UGC ने कहा है कि छात्रों के हित के लिए और जो शैक्षणिक गुणवत्ता है, उसकी क्वालिटी है शिक्षा की, उसको बनाए रखने के लिए परीक्षाएं जरूरी हैं। तो आप देखिए कि सभी राज्यों को भेजी गई संशोधित गाइडलाइन, तो ये जो नई गाइडलाइंस आई थी वो सभी राज्यों को अब भेज भी दी हैं UGC ने। तो अब जो राज्य इस पर फैसला लेने वाले हैं कि क्या कुछ वो करेंगे, जबकि कुछ राज्य हैं जो विरोध में हैं। तो अब देखना है कि वो अपना फैसला बदलते हैं या इन्हीं गाइडलाइंस के हिसाब से छात्रों को प्रमोट करने का और ना करने का फैसला लेते हैं। तो अब जो खबर है वो देख लेते हैं जल्दी जल्दी। विश्वविद्यालय की अंतिम वर्ष की परीक्षा को विश्वविद्यालय अनुदान यानी कि UGC ने एक बार फिर से जरूरी करार देते हुए छात्रों के व्यापक हित में बताया है। उसने कहा है कि राज्य परीक्षा को लेकर कोई भी फैसला लेने से पहले छात्रों के हित व शैक्षणिक गुणवत्ता पर पड़ने वाले प्रभाव का भी आकलन कर लें। वहीं परीक्षाओं को लेकर जो गाइडलाइन जारी करी गई उस पर UGC का कहना है कि आयोग के रेगुलेशन के तहत सभी विश्वविद्यालय उसे मानने के लिए बाध्य हैं, वो इसका विरोध नहीं कर सकते हैं। तो यह समय जो विवाद का नहीं है, सभी विश्वविद्यालयों को तय गाइडलाइन के तहत जो परीक्षाएं करानी चाहिए। तो देखिए कि आयोग के जो सचिव हैं रजनीश जैन जी, उन्होंने कहा है कि सभी राज्यों को परीक्षाओं को लेकर गाइडलाइन जारी करने और उसे कराने के तय मानकों का ब्यौरा भेज दिया गया है। अब जल्दी ही कोई ना कोई फैसला जो है सरकारें लेंगी। अब देखते हैं क्या फैसला होता है। फिर भी यदि विश्वविद्यालय को किसी मुद्दे को लेकर कोई भ्रम है तो वह संपर्क कर सकता है। यहाँ तक कि जहाँ अगर परीक्षाओं की बात है तो कोरोना संकट के चलते हुए पहले से विश्वविद्यालय को काफ़ी सहूलियत दे सक दे चुके हैं।
इसमें ऑनलाइन और ऑफलाइन किसी भी तरीके से परीक्षा कराने का विकल्प है और विश्वविद्यालय ओपन बुक एग्जाम या फिर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन भी परीक्षा में दे सकते हैं। और ये जो बात यहाँ पर की जा रही है ना ओपन बुक एग्जाम्स की, इसका हाल आपने दिल्ली में देख लिया है। जो दिल्ली में परीक्षाएं अभी कराई गई थी ओपन बुक एग्जाम के तहत ही, उसका बुरा हाल हुआ, वो परीक्षा जो है पूरी तरह से फेल रही है। अब देखिए कि UGC सूत्रों की माने तो आयोग ने विवाद के बीच उन कानूनी पहलुओं को भी खंगालना शुरू कर दिया है जिसके दायरे में सभी विश्वविद्यालय आते हैं। यानी कि जो कड़ी लगाम लगाने की कोशिश जो है UGC कर रहा है उन विश्वविद्यालयों पर जो अपनी मन मर्जी से छात्रों को प्रमोट करने की सोच रहे हैं। हालांकि UGC के जुड़े अधिकारियों का कहना है कि वे इस विवाद में नहीं पड़ना चाहते, वैसे भी इसे लेकर काफ़ी राजनीति हो चुकी है। अब यहाँ पर देखिए, मैंने एक न्यूज़ आपको दिखाई थी कि इनकी मीटिंग्स राज्यों के साथ हो सकती है जल्द ही, वो मैं आपको यहाँ पर जो खबर इसमें भी दिखा देता हूँ। देखिए कि सूत्रों के मुताबिक मानव संसाधन विकास मंत्रालय भी राज्यों के साथ इस मुद्दे पर जल्द चर्चा कर सकता है। जो जो राज्य इसके विरोध में है उनके साथ जल्द चर्चा हो सकती है। यही न्यूज़ मैंने दिखाई थी और कुछ कैंडिडेट्स का मेरे पास छात्रों का मैसेज भी आया था कमेंट बॉक्स में कि ये न्यूज़ फेक है। तो अब यहाँ पर आप देख सकते हैं दैनिक जागरण की न्यूज़ है। उसका कहना है कि कोरोना के संकट काल में दुनिया कोई भी विश्वविद्यालय या उच्च शैक्षणिक संस्थान बगैर परीक्षा असेसमेंट के सर्टिफिकेट नहीं दे रहा है। ऐसे में यदि भारतीय विश्वविद्यालय ऐसा करते हैं तो इसका असर उनकी वैश्विक साख पर भी पड़ेगा। साथ ही जो भारतीय छात्र अपनी डिग्री या सर्टिफिकेट लेकर नौकरियों के लिए जाएंगे उन्हें भी चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है। UGC देश में विश्वविद्यालयों की सबसे बड़ी नियामक संस्था है। सभी डिग्री कोर्स इसकी मंजूरी के बाद ही मान्य होते हैं। तो इसके साथ ही यह सभी विश्वविद्यालयों को शैक्षणिक और शोध से जुड़ी गतिविधियों को संचालित करने के लिए वित्तीय जो मदद है वो भी देता है। तो यहाँ पर देखिए एक चीज़ है कि जो नौकरियों पर असर पड़ेगा, लेकिन अगर आप एक चीज़ सोच के देखिए, जब वो किसी इंटरव्यू के लिए जाएंगे जहाँ पर अपनी डिग्री वो प्रस्तुत करेंगे तो उन्हें फाइनल ईयर में जो है प्रमोट कर दिया गया होगा, यानी पास कर दिया गया होगा इस नियम के अनुसार जो कि राज्य बताना चाहते हैं, जिसके अनुसार वो उन्हें प्रमोट करना चाहते हैं। तो आप एक बात सोच के देखिए कि जो प्रमोट करेंगे राज्य उन्हें, वो उनके प्रीवियस एग्जाम्स के बेस पे ही तो करेंगे, यानी कि वो इतने काबिल थे कि वो पास हो सकते हैं क्योंकि पिछले एग्जाम्स में या पिछले ईयर के एग्जाम्स में जो है वो अच्छे मार्क्स लेके आए हैं, तभी तो उनके एवरेज के बेस पे ही तो उन्हें प्रमोट किया गया है, यानी कि वो काबिल हैं तभी वो प्रमोट हुए हैं। तो UGC का ये तर्क मुझे इतना ज़्यादा तर्कसंगत नहीं लगता है। आपकी इस पर क्या राय है? आप अपनी जो राय है वो कमेंट बॉक्स में लिख देना, और ये वीडियो आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना, और एग्जाम से और जॉब से जुड़ी लेटेस्ट अपडेट्स पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और घंटी के निशान को दबा देना ताकि हर एक अपडेट सबसे पहले आपको मिल सके। और फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे Facebook Page को भी लाइक करके फॉलो कर लेना और नोटिफिकेशन ऑन कर देनी है।